अगर किसी का spine का fracture होता है, अगर किसी की spine की हड्डी टूटती है तो उसको जुड़ने में कितना समय लग जाता है? एक बहुत ही कॉमन सवाल हमको मरीज़ पूछते हैं और इसका उत्तर देने के लिए मैं इस विषय को विस्तार में आपको समझाने की कोशिश करूंगा, इस वीडियो में जानेंगे। मेरा नाम है Dr. Rakesh Dhake, मैं एक spine surgeon के तौर पे Mumbai में काम कर रहा हूँ। अब देखो, spine fracture की बात करें तो spine के fracture दो तरीके के होते हैं। अब पहला fracture होता है जो कि प्राइमरी fracture है। प्राइमरी fracture मतलब spine को चोट लगने की वजह से या डायरेक्टली spine को मार लगने की वजह से, ऊंचाई से गिरने की वजह से, एक्सीडेंट होने की वजह से spine को डायरेक्टली चोट पहुंची है और उसके कारण spine का fracture हुआ है, उसको हम कहेंगे primary spine fracture. Primary spine fracture की बात करें तो इस fracture को Heal होने में तीन महीने से छः महीने लगकर इसकी प्रोसेस पूरी हीलिंग की, यूनियन की एक साल तक भी चल सकती है। अब दूसरे तरीके का fracture होता है, वो है सेकेंडरी या pathological fracture. अब pathological fracture की बात करें तो पैथोलॉजी मतलब कुछ तो ऐसा रोग है, कुछ तो ऐसी डिजीज़ है, पैथोलॉजी है जिसके कारण मनका या spine की हड्डी कमज़ोर हो गई है। अब वो कमज़ोर हड्डी या खोखली हड्डी के ऊपर ज़रा सा भी अगर trauma लगता है, जैसे trauma भी नहीं, अगर पेशेंट कुछ माइनर मूवमेंट भी करते हैं जिसमें जर्क्स इन्वॉल्व है, जैसे कि खांसते हैं, चीखते हैं, ज़ोर से बैठ जाते हैं या फिर हल्के से स्टैंडिंग हाइट से गिर जाते हैं, तो ऐसे fracture को वो जो हड्डी कमज़ोर हो गई है वहाँ पर fracture हो जाता है, उसको हम कहेंगे pathological fracture. अब कौन सी ऐसी पैथोलॉजी होती है, किसकी वजह से fracture हो सकता है? सबसे कॉमन है osteoporosis, जो हमारे ग्रोइंग एज या ओल्डर पॉपुलेशन में पाया जाता है। और osteoporosis का मतलब होता है, ऑस्टियो मतलब बोन, पोरोसिस मतलब खोखलापन। अब जैसे बोन पोरस या स्पॉन्जी बन जाते हैं उम्र के हिसाब से, तो ये बोन की डेंसिटी कम हो जाती है, उनकी स्ट्रेंथ कम हो जाती है। जब पेशेंट जोर से खांसते हैं, चीखते हैं या बैठ जाते हैं या हल्के से स्टैंडिंग हाइट से गिरते हैं, तो ये हड्डी fracture हो जाती है। अब fracture होने की वजह से पेशेंट को पेन होता है और ये osteoporosis fracture हम जनरली विदाउट सर्जरी ट्रीट करते हैं। अब दूसरे तरीके का रोग जो एक होता है वो कॉमनली है इन्फेक्शन। अब हमारी कंट्री में ट्यूबरकुलोसिस बहुत कॉमन इन्फेक्शन है। ट्यूबरकुलोसिस का जो कीटाणु होता है, जो टीबी का कीटाणु होता है, वो spine के अंदर जाकर spine की जो हड्डियां होती हैं उसके बीच में जो डिस्क होती है वहां पर इन्फेक्शन चालू होकर आजू-बाजू की हड्डी को खाते जाता है, उसको नष्ट करते जाता है, उसको खोखला बनाते जाता है और साथ ही साथ उसमें पस या मवाद बनता है। अब ये मवाद और ये जो कीटाणु है वो जब हड्डी को खाता है तो हमारी spine की हड्डी का जो काम होता है कि वेट ट्रांसमिशन, जब आप खड़े होते हैं जो बॉडी का वेट आपका spine से ट्रांसमिट होता है, वो वेट की वजह से हड्डी fracture हो जाती है, क्योंकि वहाँ का पार्ट खाया गया है। जैसे कि एक बिल्डिंग को समझ लो, अगर बिल्डिंग में अगर 50 फ्लोर्स है और उसके एक दो फ्लोर नष्ट हो जाए या कमज़ोर हो जाए तो पूरी बिल्डिंग कोलैप्स हो सकती है। उसी तरह spine कोलैप्स हो सकता है और spine कोलैप्स होने की वजह से स्पाइनल कॉर्ड को मार लगकर उस लेवल के नीचे की ताकत जा सकती है। तीसरे तरीके का जो रोग होता है जो हड्डी को कमज़ोर बना सकता है और fracture क्रिएट कर सकता है, वो है मेटास्टेसिस। मेटास्टेसिस का मतलब है पेशेंट को कहीं पर बॉडी में ट्यूमर है या कैंसर है, वहाँ का कैंसर जाके रीढ़ की हड्डी में जाके बैठ गया है और वो कैंसर की जो सेल्स है या कैंसर है वो रीढ़ की हड्डी को खाया जा रहा है, उसको खोखला बनाते जा रहा है। तो उसी तरह अगर एक दो फ्लोर्स बिल्डिंग के नष्ट हो जाते हैं तो बिल्डिंग कोलैप्स हो सकती है, fracture हो सकता है spine में। इसी तरह अगर कोई भी रोग है, इन्फेक्शन है, ट्यूमर है, osteoporosis है, जो हमारे बोन को खोखला बना रहा है, तो उसकी वजह से जो fracture होते हैं उसको हम कहते हैं pathological fracture. अब pathological fracture के हीलिंग में अगर osteoporosis है तो इसके हीलिंग में तीन महीने से लेके नौ महीने तक भी हीलिंग चलती है, एक साल तक भी चलती है। पर ये आप समझ लें कि अगर compressionfracture या ऑस्टियोपोरोटिक fracture है जिसमें हाइट मनके की दब गई है तो वो उसी हाइट में हील हो जाता है। अब वो हाइट जो है वो वापस बढ़ती नहीं है। अगर वो बढ़ानी है तो हम सर्जरी करते हैं जैसे काइफोप्लास्टी, बट हर पेशेंट में वो नहीं हो सकता है। कुछ पेशेंट्स में हम सीमेंट इंजेक्ट करके स्ट्रेंथ देते हैं वेट ट्रांसमिशन के लिए, तो पेशेंट का पेन कम होता है। अगर प्राइमरी fracture है और हड्डी आगे खिसक गई है या फिर नस को दबाव है या पेन बहुत ज़्यादा है, तो ऐसे मरीज़ों में हम सर्जरी रिकमेंड करते हैं। अगर ट्यूमर की वजह से fracture हुआ या इन्फेक्शन की वजह से fracture हुआ है, तो अगर इन्फेक्शन है तो इन्फेक्शन को ट्रीट करना बहुत ज़रूरी है। साथ ही साथ अगर हड्डी कोलैप्स हो गई है तो उसको फिक्स करना या सर्जरी करने की ज़रूरत पड़ सकती है। सेम अगर ट्यूमर है या मेटास्टेसिस की वजह से कमज़ोर हुआ है तो उसको भी हमें फिक्स करना पड़ सकता है। डिपेंडिंग कितना fracture है, कौन से लोकेशन पे है, पेशेंट का पेन कितना है, क्या उसमें इंस्टेबिलिटी है और क्या स्पाइनल कॉर्ड के ऊपर कंप्रेशन है या नहीं, इसके ऊपर निर्भर करेगा कि आपको सर्जरी की ज़रूरत है या नहीं। अगर सर्जरी होती है तो जनरली पेशेंट को स्टेबिलाईजेशन किया जाता है और मरीज़ नेक्स्ट डे या एक दो दिन में खड़ा रह के चल सकता है। अगर मरीज़ चलते हैं तो धीरे-धीरे उनका पेन कम होता है और उनकी हीलिंग प्रोसेस जो होती है वो अपने आप चालू रहती है और मरीज़ को कंटिन्यू रेस्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अगर compressionfracture है या मामूली सा fracture है, स्टेबल fracture है, तो हम कमर का पट्टा लगा के मरीज़ को रेस्ट करने को कहते हैं और रेस्ट के साथ ही साथ टू टू थ्री वीक्स में, दो से तीन हफ्ते में पेन काफ़ी हद तक कम हो जाता है और फिर हम मरीज़ को धीरे-धीरे मोबिलाइजेशन कर सकते हैं। ये इन जनरल हो गया spine के fracture बारे में। प्राइमरी fracture क्या होता है, pathological fracture क्या होता है, कैसे इसकी हीलिंग होती है और कब इसमें सर्जरी की ज़रूरत पड़ती है। अगर आपको फिर भी spine के fracture के बारे में जुड़े कुछ सवाल है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिखें, हम कोशिश करेंगे कि हम आपको आपके सवाल का जवाब दें। मैं माफ़ी चाहूँगा कि काफ़ी कुछ दिनों से हम कमेंट्स को रिप्लाई नहीं कर पा रहे हैं, व्हाट्सएप के मैसेजेस को रिप्लाई नहीं कर पा रहे हैं। बहुत ज़्यादा बिजी शेड्यूल कुछ दिनों से चल रहा है, सर्जरीज चल रही है, ओपीडीज हेवी जा रही है, बट हम कोशिश करेंगे कि हम जल्द से जल्द आपको आपके सवाल का जवाब दें। Thank you so much.